नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube channel Sanu gk zone में। आज हम आपको बतलाने वाले हैं कि bpsc tre 3 का जो एग्ज़ाम होने वाला है उससे रिलेटेड जो सूचना निकल के सामने आ रही है, यह सूचना इस प्रकार से है कि हम आपको बतला दें कि तीसरे चरण की जो शिक्षक भर्ती परीक्षा जो है 26 जिलों में होगी, यानी कि थर्ड राउंड का जो bpsc tre 3 का जो एग्ज़ाम होने वाला है वो 26 जिला में क्या है तो होने वाली है। और BPSC ने संबंधित जिलों के DM को परीक्षा केंद्र उपलब्ध कराने के लिए पत्र लिखा है। यानी कि हम आपको जानकारी दे दें कि BPSC क्या किया है कि जो DM साहब हैं उन्हें केंद्र जो है परीक्षा केंद्र उपलब्ध कराने के लिए लेटर लिखा है और आगे की जो सूचना है उन्हें बेहतर केंद्र का चयन करने को कहा गया है। और आयोग के जो मापदंड है, मापदंड के अनुरूप सरकारी और निजी प्रतिष्ठित शिक्षण संस्थानों का चयन कर निजी महाविद्यालयों को छोड़ करके केंद्र पर बैठने की क्षमता के साथ सूची उपलब्ध कराने को कहा है। शिक्षक भर्ती परीक्षा 10 और 11 जून को होनी है। यानी हम आपको जानकारी दे दें कि bpsc tre 3 का जो एग्ज़ाम है 10 और 11 जून को होने वाली है। आगे हम आपको बतला दें कि परीक्षा केंद्र का चयन कर 3 मई तक रिपोर्ट देनी होगी। यानी कि जो संबंधित DM साहब है उन्हें 3 मई तक जो है रिपोर्ट देनी है। और परीक्षा में 3.5 लाख उम्मीदवार यानी कि लगभग 3.5 लाख उम्मीदवार जो है शामिल होंगे। और BPSC ने कहा है कि इन परीक्षार्थियों के लिए जिला स्तर पर परीक्षा केंद्र की आवश्यकता है। यदि जिला स्थित परीक्षा केंद्रों से अभ्यर्थियों की संख्या पूर्ण नहीं हो पाती है तो अनुमंडल में भी केंद्र की तलाश की जा सकती है। और कहा कि जिला में प्रतिष्ठित शिक्षण संस्थानों का चयन परीक्षा केंद्रों के लिए किया जाए। यानी कि जिला के साथ साथ अगर जिला में जो है ये परीक्षा केंद्र नहीं कम हो रहा है तो उसे आप अनुमंडल से भी लेकर के परीक्षा केंद्र दे सकते हैं। अब आगे की जानकारी हम आपको बतला दें कि इन जिलों में जिला अधिकारियों को भेजा गया पत्र, यानी कि जो जिला अधिकारी है उन्हें जो पत्र भेजा गया है उसमें आयोग ने केंद्र के चयन के लिए जहानाबाद, औरंगाबाद, मुंगेर, भोजपुर, बक्सर, रोहतास, नालंदा, गया, नवादा, लखीसराय, बेगूसराय, खगड़िया, बांका, भागलपुर, सहरसा, कटिहार, पूर्णिया, दरभंगा, समस्तीपुर, सीतामढ़ी, वैशाली, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सारण, सिवान और गोपालगंज के जो DM साहब हैं उन्हें पत्र लिख करके आयोग ने सूचना दी है। मतलब कि आपका जो bpsc tre 3 का जो एग्ज़ाम है वो जो है 10 से 11 जून तक जो है आपका ले लिया जाएगा, जो ये सूचना आपके सामने है। और लगभग हम जो शिक्षक अभ्यर्थी जो शामिल होने वाले हैं उनकी अगर हम संख्या की बात कर लें तो 3.5 लाख यानी कि 3.5 लाख जो है उम्मीदवार इसमें भाग ले रहे हैं। और बाकी का जो रिपोर्ट देना है वो DM साहब को मई तक रिपोर्ट जारी कर देना है। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो और आपका अपना चैनल के साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।